हाई गाईज एन वेलकम बैक आज का ये वीडियो नेल डेकोरिशन पर होने वाला है जिसमें मैं आपको कुछ ऐसा शो करने वाली हूँ जो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा लगने वाला है स्पेशली उनके लिए जिनके नेल शॉर्ट हैं जी हाँ बिलकुल मेरी तरह और तो चलिए बिना किसी देरी के इस नेल डेकोर को रिवील करते हैं ये हैं आपके सामने नेलाट स्टीकर्स जिन में आपको 50 शीट्स मिलती हैं साथ में एक ट्विजर भी मिलता है जिसकी हल्प स आप ये नेल पे एपलाई कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपको इसको अनपैक करके दिखा देखी हूं ये जे नेलाट स्टीकर्स हैं इसमें आपको 50 शीट्स देखने को मिलेंगी इस तरीके से इस तरीके से और साथ में आपको मिलता है इसके साथ एक ट्विजर सबसे पहले बात कर लेते हैं इन stickers की जिसमें आपको बहुत अच्छे अच्छे pattern designs देखने मेलेंगे like flowers, butterflies, notes, designs, samurai, heels, etc. Look how pretty are these nail art stickers. ये इतने सारे हैं that these will last you many years because इसमें multi choices हैं. Up to 1100 flowers are there in the sheets and these are more than sufficient. की मदद से हम इन शीट पे से ये stickers निकालते हैं. शीट की closer look से पहले मैं आपको एक बार ये ट्रिजर निकाल के दिखा देती हूँ. कि ये देखे ये कुछ इस तरीके से दिखता है. ये ट्रिजर आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा आगे से बहुत शार्प है इसी से हम जो है अपने निलाट stickers को पकड़के अपने निल्स पर लगाएंगे. ये देखे आपको इसमें butterflies, flowers, roses, काफी सारी butterflies, अलग-अलग कलर की. ये आपको notes, ये heels, different kind of flowers, punk, designs, और ये petals. ये दुबारा से ही सब कुछ love stickers, और कुछ funky designs, and samurai. ये ऐसे करके आपके पास बहुत सारे stickers हैं 50, sheets हो जाएंगे. इसको देखे कितना प्यारा है ये. अलब occasion के according भी आपके पास इसमें stickers हैं, जैसे देखे, ये love stickers हो गए. तो चलिए, अब मैं आपको इसका application process बताती हूँ. फर्स्ट ली हमें जो भी stickers apply करने हैं, उन्हें cut कर लें. Just like this, कि इसकी जो film है, इसके उपर इन सभी stickers के उपर एक film लगी हुई है, जिससे आपको इनका transient look दिख रहा होगा, तो इस film को इस तरीके से आप हटाएंगे, और जो भी stickers आपको अपने nail के लिए चाहिए, उनको cut कर लेंगे. जिससे मैं आपको भी दिखाती हूँ, कि मुझे ये first जो है, ये सबी चाहिए, तो मैं इसको इस तरीके से cut कर लूँगी, दिहान से कि आपका sticker ना cut हो, ये देखिए, ये मेरे को मिल गए stickers, जो मैं apply करने वाली हूँ आज अपने nails पर. ये जो stickers मैंने चूज किये हैं, आप देखिएंगे, इसकी film हटाने के बाद भी, अगर इसको मैं ऐसे rub करती हूँ, तब भी ये इस पे से नहीं निकलते हैं, क्योंकि ये सिर्फ तब ही निकलेंगे, जब मैं इसको water में dip करूँगी. So, जो भी stickers आपने चूज किये हैं, उसको one by one कट करके, जिसे मैं हैंसिस को कट कर दूँ, और उसके बाद हम twizzer की help से पानीर में dip करके, और अपने nail पे paste करेंगे. But उससे पहले मैं आपको एक बात बता हूँ, ये सिल्वर वाला और मैं इसको skip कर दे रही हूँ, जो कि प्रोड़क्ट के साथ में आया था, क्योंकि ये थोड़ा सा मुझे defective लगा अगे से, कि जब मैंने stickers को ऐसे पकड़ के देखा, तो आप देखेंगे कि ये जो है आगे करके दूसरा मंगा लीजेगा, मैंने इसलिए नहीं क्योंकि मेरे पास अल्रेडी है जाता है और आपको डिफेक्टिव आ जाता है और आप सोचते हैं कि नहीं काम चल जाएगा, हम अपनी फिंगर टिप से ही लगा लेंगे, ये stickers, तो वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि इतने fine and small हैं कि आपको ट्विजर की help पढ़ेगी ही पढ़ेगी कर कक्या है नहीं कर दो है झाल झाल लेल पे स्टीकर्स पेस्ट करने के बाद आपको एक कोड ट्रांस्पेरन लेल बेंट का अपनी लेल पे लगाना है इन स्टीकर्स के ऊपर ताकि ये डूरेबल रहे करकें लेडें तरन स्टीकर्स का अपनी जा रहें भाने पेस्ट ट्रांस्ट आफे लेल रहे, ट्रेवलो उन्ज नह स्टीकर्स, पुर्ण गर्रिट ने Corn पेस्ट्रांस्ट MOR तक आपके स्टीकर्स कही नहीं जाएंगे अगर आप डेक्स जॉब करते हैं बस आपको बीच में जब लगे की नेल पेंट हट रही है तो ट्रांस्पिरेंट नेल पेंट की एक कोट और लगा लें और अगर आप घर में थोड़ा बहुत काम करते हैं जैसे डिशेज कोकिंग और अपना डेली रूटीन तब भी स्टीकर्स फोर तो फाइव देज तक खराब नहीं होते हैं यह और भी काफी आप क्रेटिविटी से जैसे फ्लावर के साथ बटरफ्लाई या उकेशन वाइस इसमें नेल्स डेकॉर जो हैं कर सकते हैं अब जिनको प्ले नेल्स पसंद है तीन चार दिन तक के बाद दे के नोट बेर दर नेल पेंट पर उन्हें इतना सिंपल नेल्स भी रखना पसंद नहीं है तो उनके लिए एक मस्ट बाय थिंग है जैसे आपको एकदम से पार्टी में जाना पर ज़र आपके भी मेरी तरह शॉर्ट नेल्स हैं और आपको भी नेल एक्स्टेंशन पसंद नहीं है तो यह बिल्कुल एक फूट फुल प्रचेज रहने वाला है आपके लिए बड़े नेल्स के लिए भी इसमें बड़े और चोटे जो हैं स्टीकर्स एविलेवल हैं देखे यह जो नेल आर्ट स्टीकर्स हैं आप कैसे भी करके जैसे एक नेल पेंट आप इसके नीचे अप्लाई कीजिए अपने नेल्स पे फिर आप स्टीकर लगाएं फिर जो है आप ट्रांस्पेर नेल पेंट लगा लीजिए यह आपके ओपर डेपेंड करता है कि आप कौन सी नेल पेंट के साथ इसका जो है मैच करने वाले हैं अब बात कर युँआ इसके रिमूवल की तो यह नेल पेंट रिमूवर से हट जाते हैं बहुत असानी से प्लस मैने इनको स्क्रैच करके भी स्क्रैच क करके इस तरीके से हटाके देखा है तो इससे भी बहुत इसली हट जाते हैं तो इसकी कोई टेंश Nope कि इसकी गलु कितनी हंके प्रांस्पेरेंट नेल पेंट है जो आप उपर से एप्लाई करते हैं सो इस चीज की टेंशन नहीं है आपको यह सभी नेलार स्टीकर्स जो 50 शीर्स ब्लस एक ट्विजर 400 तक की रेंज में मिल जाएंगे वैसे तो इनका MRP जो है वो 650 है पर उफर्स चलते रहते हैं सो 40 परसेंट तक इस पे मैक्स तो मैक्स ओफर आ जाता है सो आपको I think 400 तक का मिल जाएगा मैंने यह पर्चेज किया था 360 में और इसका लिंक, इस प्रोड़क्ट का लिंक मैं आपको जो है पर आपको जो है